सुबह के छह बजे होते हैं कि तभी नीतू अपने पति को उठाने की कोशिश करती है।
अरे क्या होगा, आज संडे है, आज तो देर तक सोने दो।
अरे चलो उठ भी जाओ ना, अभी सभी घर वाले सो रहे हैं, उनके उठने से पहले हम जल्दी से कराते हैं।
अरे क्या कराते हैं, तुम्हें जो करना है अकेले कराओ, लेकिन मुझे अभी सोने दो।
क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, जल्दी से चलो, नहीं तो सारा दिन लाइन में ही खड़े रह जाओगे।
अरे ज़बरदस्ती है क्या, जब आ ही नहीं रही तो जाकर करूँगा क्या? अब तुम निकलो यहाँ से और मुझे सोने दो।
ओहो, अगर इनके चक्कर में रही तो मैं भी पेट पकड़कर ही बैठी रह जाऊँगी। इसके बाद नीतू पेट पकड़ते हुए जल्दी से अपने कमरे से भागकर bathroom की ओर जाती है तो देखती है कि उसकी दोनों जेठानियाँ और छोटी देवरानी पहले से ही bathroom के बाहर खड़ी होती हैं। अरे यार, लेट हो गई, लगता है और जल्दी उठना चाहिए था। नीतू को देखकर उसकी देवरानी कहती है, आओ दीदी जल्दी से आकर लाइन में लग जाओ, पर अगर तुम सब बाहर हो तो फिर toilet में है कौन? और कौन होगा मम्मी जी के सिवा? निधि ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटते हुए कहती है, अरे मम्मी जी आप कहीं सो तो नहीं गई, जल्दी से बाहर आ जाओ, यहाँ लाइन लगी पड़ी है। निधि ये कही रही होती है कि तभी शीला उनकी सास toilet से बाहर आती है। उसके बाहर आते ही मंझली बहू नीतू पेट पकड़कर पीछे से भागते हुए आती है और लाइन तोड़कर toilet में घुस जाती है और झट से दरवाज़ा बंद कर देती है। ये सब देखकर बाकी सब हैरान रह जाती है। तभी सबसे बड़ी बहू राखी ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटते हुए कहती है, अरे ओ नीतू की बच्ची, जल्दी से बाहर निकल, मेरा नंबर था, तू कहाँ से बीच में घुस गई, निकल निकल ना। अरे क्यों दरवाज़ा पीट रही है, उसको तोड़कर ही मानेगी क्या? और अब वो अंदर गई है तो पेट की गंदगी निकाल कर ही बाहर निकलेगी। और जब मैं अंदर थी तब भी तुम में से कोई दरवाज़ा पीट रहा था। तुम सब जानती हो ना, बुज़ुर्ग लोगों को कब्ज की शिकायत रहती है। अगर आपको कब्ज की शिकायत रहती है तो सुबह जल्दी उठकर फ्रेश हो जाया कीजिए। आपकी कब्ज के चक्कर में तो हम लोगों के पेट के बुलबुले उठने लग पड़ते हैं। ये सब बातें छोड़ो मम्मी जी, अब ये बताओ कि कब तक हम ऐसे ही एक toilet में जाते रहेंगे? उम्र भर ऐसे ही जाना होगा। क्या मतलब? मतलब ये कि शुक्र मनाओ तुम लोगों को एक toilet तो नसीब हुआ। हम तो अपने गांव में खुले में sauchalay जाते थे और खुले में जो जाने का मजा है, ओए होए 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 होए। इतना कहते ही शीला चुप हो जाती है। पर मम्मी जी, आपकी इतनी सारी बहुएँ हैं, आपको दो toilet तो बनवाने ही चाहिए ना। आई बड़ी दो toilet वाली, ये घर है, कोई तेरे बाप का होटल नहीं जो दो दो toilet चाहिए तुम्हें। मम्मी जी, पर जैसे यहाँ लाइन लगी है ना, ये किसी के घर का toilet नहीं बल्कि किसी चौल का सुलभ sauchalay मालूम होता है। हाँ, बस इसका ये एक सुख है कि हमें धोने के लिए बाल्टी और मग्गा लेकर नहीं आना पड़ता। निधि बोल ही रही थी कि तभी वहाँ खड़ी राखी जोर से बदबूदार गैस छोड़ती है। उसकी बदबू से वहाँ खड़े सभी अपनी नाक पर हाथ रख लेते हैं। उसके ऐसा करते ही शीला कहती है, हाय मोरी मैया, ना जाने क्या ठूसा था इस कमबख्त ने रात में जो इतनी गंदी बदबू निकाली है।
मम्मी जी, जिस घर में चार बहुओं का एक toilet होगा, वहाँ तो ये सब झेलना ही पड़ेगा। फिर राखी दोबारा से दरवाज़ा पीटते हुए कहती है, जल्दी से बाहर निकल मेरी माँ, अब तो बर्दाश्त से बाहर है सब कुछ। ये कहकर राखी फिर से दरवाज़ा पीटने लगती है। शीला देवी की जॉइंट फैमिली थी, जिसमें उसकी चार बहुएँ थीं और चार बेटे थे, और उन सबके लिए केवल एक ही toilet था। सारा घर एक ही toilet यूज़ करता था। वैसे कहने को तो उस घर में दो toilet थे, लेकिन दूसरे toilet की सीट टूट रखी थी और फ्लश पूरी तरह खराब था, जिस वजह से कोई उसे यूज़ नहीं करता था। बेचारी सारी बहुओं का आधा दिन तो toilet में अपनी बारी आने के इंतज़ार में ही गुजर जाता, और ऊपर से अगर गलती से कोई मेहमान घर पर आ जाए, तब तो समझो हो गई छुट्टी। ऐसे ही एक दिन दरवाजे की घंटी बजती है, तभी नीतू दरवाज़ा खोलती है।
मैडम, रश्मि जी का पार्सल आया है।
रुको, मैं अभी उसे बुलाती हूँ। रश्मि, अरे ओ रश्मि, जल्दी आ, देख तेरा पार्सल आया है। आई दीदी।
ये लीजिए।
पार्सल देकर कुरियर बॉय वहाँ से जाने लगता है, तभी वो रुककर उन दोनों से कहता है,
अगर आप बुरा ना मानो तो क्या मैं आपका toilet यूज़ कर सकता हूँ?
लेकिन क्यों?
क्यों मतलब? ये तो नेचर कॉल है, कभी भी आ सकती है, और इस वक्त मेरे लिए जाना बहुत अर्जेंट है।
दीदी, अभी कोई होगा तो नहीं ना toilet में? मैं क्या जानू रश्मि, लेकिन अब अगर इसे ज़ोर की लगी है तो कर भी क्या सकते हैं? ले जाओ इसे। रश्मि उसको toilet की तरफ़ लेकर जाती है, लेकिन जैसे ही कुरियर बॉय दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है तो वो अंदर से बंद होता है। इतने में अंदर से आवाज़ आती है, अब कौन है बे, कम से कम यहाँ तो चैन से बैठने दो। सुबह जाने नहीं देते, दिन में भी परेशान करके रखा है। अब तो जब तक कार्यक्रम पूरा नहीं होता मैं बाहर नहीं आऊँगी। अरे दीदी धीरे बोलो, अगर गलती से किसी ने सुन लिया तो क्या सोचेगा? सुनने दो अगर कोई सुनता है तो। कम से कम औरों को भी तो पता चले कि कैसी जालिम सास है हमारी, जो चार चार बहुओं के लिए सिर्फ़ एक ही toilet रखा हुआ है। इसके बाद रश्मि उस आदमी से कहती है, जी माफ़ कीजिएगा, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना होगा।
कोई बात नहीं जी, मुझे इनके जितनी इमरजेंसी भी नहीं है।
ये कहकर वो आदमी क्रॉस लेग करके खड़ा हो जाता है, लेकिन काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद भी जब निधि बाहर नहीं आती तो वो आदमी जल्दी में वहाँ से निकलने लगता है कि तभी रश्मि पीछे से आवाज़ देते हुए कहती है, अरे रुकिए तो, कहाँ जा रहे हैं आप? आप वो काम पूरा करके ही जाइए।
नहीं करना मुझे कोई toilet. अगर मैं ऐसे ही वेट करता रहा तो मेरी पैंट यहीं गीली हो जाएगी। इससे तो अच्छा होगा मैं बस स्टैंड पर बने सुलभ sauchalay में चला जाऊँ।
ये कहकर वो आदमी वहाँ से भागता हुआ चला जाता है। रश्मि अपना सर पकड़कर बैठ जाती है। कुछ महीने ऐसे ही बीतते चले गए, लेकिन toilet की समस्या ज्यों की त्यों बनी रहती है। एक शाम जब शीला घूमने गई होती है, तभी चारों बहुएँ बैठकर रोज की इस परेशानी का हल ढूँढने के विषय में चर्चा करती हैं। हे भगवान, अब क्या दिन आ गए। हमारी जो सास की चुगलियाँ छोड़कर toilet के ऊपर चर्चा करने बैठे हैं हम। सब हमारी सासू माँ का किया धरा है। वो सब तो ठीक है, लेकिन अब ये सोचो कि कैसे हम अपनी सास को दूसरा toilet भी ठीक करने के लिए मनाएँ। ऐसे तो मानने से रही। हमें कोई तरकीब सोचनी पड़ेगी जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे।
हम्म वैसे मेरे पास एक आइडिया है। क्यों ना हम में से एक का पेट खराब कर दिया जाए, जिससे सारा दिन उसका toilet में ही बीते। फिर जब मम्मी जी को toilet यूज़ करने नहीं मिलेगा, तभी उन्हें दूसरे toilet की अहमियत समझ में आएगी। वो तो ठीक है, पर किसका पेट खराब करे? तू अपना कर ले, मैं तेरे लिए जमाल गोटा लाई देती हूँ। वाह जी वाह, ये क्या बात हुई? मान न मान, मैं तेरा मेहमान। अगर मुझे toilet में जगह ना मिली तो मेरा तो हो जाएगा ना वही काम तमाम। ऐसा करो, आपका आइडिया है, आप पर ही आजमा कर देखते हैं इसे। ना बाबा ना, ओहो, हम सब क्यों अपना पेट खराब करें? जिसकी वजह से ये परेशानी हो रही है, उन्हीं का खराब करते हैं। अभी तो सास होने का फ़ायदा उठाकर वो हमसे पहले toilet चली जाती हैं। हाँ ये अच्छा आइडिया है। हम्म यही। उसी शाम अपने प्लान के अनुसार वो चारों अपनी सास के खाने में जमाल गोटा मिला देती है। कुछ देर में शीला के पेट में गड़बड़ शुरू हो जाती है और वो भागते हुए toilet की तरफ़ जाने लगती है। लेकिन तभी रश्मि झट से toilet में जाकर अंदर से दरवाज़ा बंद कर लेती है। शीला दरवाज़ा पीटते हुए चिल्लाकर कहती है,
अरे करमचरी, तुझे सुबह से टाइम ना लगा जो मेरे जाने पर ही घुसना था तुझे, जल्दी निकल बाहर।
कुछ देर में रश्मि बाहर आती है, तभी शीला झट से अंदर जाकर फ्रेश होती है और पसीना पोंछते हुए बाहर आती है। लेकिन अभी वो अपने कमरे की ओर जा ही रही होती है कि तभी उसके पेट में फिर से गुड़गुड़ाहट शुरू हो जाती है और वो वापस toilet जाने लगती है। लेकिन तभी निधि toilet जा रही होती है कि शीला उसको कहती है,
अरे ओ, कहाँ चली? मुझे बड़ी ज़ोर की आई है, जरा भी देर हुई तो तुझे ही साफ़ करना पड़ जाएगा।
मुझे भी जोरों की लगी है मम्मी जी, आप थोड़ी देर इंतज़ार करो, मैं यूँ गई और यूँ आई। ये कहकर वो toilet चली जाती है।
अरे जल्दी निकल जा, निकल मेरी माँ।
कुछ देर में राखी भी वहाँ आ जाती है और वो शीला से पूछती है, क्या हुआ मम्मी जी, आपका पेट खराब है क्या?
हाँ लग तो मुझे भी यही रहा है, पेट में जोरों की गुड़गुड़ाहट हो रही है, लेकिन ये मरजानी कब से toilet पर कब्जा करके बैठी हुई है।
अब पता चला मम्मी जी, अगर दूसरा toilet होता तो क्या आपको इतनी परेशानी होती? इसीलिए कहते हैं इतनी बड़ी फैमिली में दो toilet होना बहुत ज़रूरी है। घर में कमरे भले ही कम हो, लेकिन toilet तो दो तीन होने ही चाहिए।
बिल्कुल सही कह रही हो बहू, अगर कभी किसी का मेरी तरह पेट खराब हो गया तो उसका तो खड़े खड़े ही रायता फैल जाएगा। अब मुझे समझ आ गया, अब मैं कल ही दूसरा toilet ठीक करवाऊँगी।
इतना कहकर शीला वहाँ से चली जाती है। तभी चारों बहुएँ आपस में ताली देते हुए कहती हैं, अपना मिशन कामयाब हुआ।
अरे जानकी, ये ऊपर वाली अटैची खोल जरा, दिखा ये वाला स्वेटर। हाँ दिखा, कितने गरम कपड़े तो पड़े हुए हैं। इस कोमल महारानी को भी नया स्वेटर खरीदना है, अभी चार पांच स्वेटर निकाल दूंगी। मोहन को सुबह बोल रही थी नया स्वेटर लेना है, नया स्वेटर ले दें, यहाँ कोई पेड़ थोड़ी लगे हैं पैसों के। दे वो वाला दिखा।
अम्मा जी, ये स्वेटर तो चूहे पूरा काट गए जगह जगह से छेद हो रहे हैं। फेंक दूं क्या या पोछा लगाने में इस्तेमाल हो जाएगा? तेरा दिमाग खराब तो नहीं हो गया? ये स्वेटर अभी दो साल और चलेगा। बड़ी आई फेंकने वाली। ला इधर दे और दिखा। अम्मा जी, ये देखो, ये तो किसी बच्चे का कार्डिगन दिखाई पड़ता है, बहुत छोटा है ये तो। बच्ची का नहीं है, ये मेरे ब्याह का कार्डिगन है। तब मैं बिल्कुल पतली पतंग जैसी थी। हम्म, ये वाला ठीक है, ये तो कोमल बहू को आराम से आ जाएगा, उसे ही दे देती हूँ। कोमल जरा इधर आ। क्या हुआ अम्मा जी, आपने मुझे बुलाया? इतनी देर से तुझे आवाजें लगा रही थी, तू थी कहाँ? अच्छा सुन, ये ले, तू मुझे स्वेटर कह रही थी ना, ये मेरी शादी का स्वेटर है, तू पहन ले, तेरे काम आ जाएगा। पर अम्मा जी ये तो बहुत छोटा है, मुझे पूरा भी नहीं आ रहा। अगर आप कहें तो मैं एक नया स्वेटर खरीद लूं। मेरे पास जो दो स्वेटर थे वो बहुत पुराने हो गए हैं। पुराने हो गए हैं? दो साल तेरे ब्याह को हुए हैं, दो साल में दो स्वेटर खरीद कर दे चुकी हूँ, एक तेरी शादी में और एक पिछले साल। और अपनी माँ के घर से तो तू जैसे बड़ी मोटी रजाइयां और गरम शॉलें लाई थी, ऐसे बातें कर रही है। चुपचाप ये पहन ले, वैसे भी सर्दी कुछ दिनों की ही होती है, अभी गर्मी पड़ जाएगी फिर बेकार हो जाएंगे नए स्वेटर। बेचारी कोमल, उसकी सास मनोरमा महाकंजूस थी, ये बात हर कोई जानता था। सचमुच भाभी, अम्मा जी जैसा महाकंजूस मैंने आज तक नहीं देखा। तू जा, देख अम्मा जी आवाज लगा रही हैं। जानकी, ये गुड़ की थैली यहाँ किसने फेंकी? अम्मा जी ये गुड़ खराब है, इसमें मक्खी लिपटी हुई थी, इसलिए मैंने सोचा इसे फेंक देती हूँ। तेरी इतनी हिम्मत, तू ये गुड़ फेंक रही थी, वो भी मेरे से पूछे बिना। अम्मा जी मैंने कोमल भाभी से पूछ कर ही फेंका था। कोमल बहू इधर आ जरा, ये गुड़ तू अपने मायके से लाई है जो तूने जानकी को इसे फेंकने के लिए बोला? अम्मा जी इस गुड़ पर मरी हुई मक्खी चिपकी हुई थी, इसलिए जानकी को बोला कि ये गुड़ किसी को खाने के बाद नुकसान न दे, इसलिए इसे फेंक दे। बस ये जरा सी मक्खी चिपकी हुई है तो ये गुड़ बेकार हो गया। ये ले, मैंने हटा दी, अब कहाँ से खराब है ये? अभी तो ये गुड़ पूरी सर्दी खाया जाएगा। मैं फालतू के खर्चे नहीं करती, पैसे बचाती हूँ। जा ये गुड़ ले जा, डिब्बे में रख दे।
अरे क्या हुआ मनोरमा, है? क्यों पूरा घर सिर पर उठा रखा है? अच्छा ये लो, ये साग लाया हूं, कटवा कर ही ले आया, और ये मक्के का आटा भी। रात में ऐसे मक्के की रोटी और सरसों का साग बनाओ कि मजा आ जाए। देसी घी का तड़का लगा लेना।
कोमल बहू, ये क्या कर रही हो? अम्मा जी, साग में देसी घी का तड़का लगा रही हूँ। बाबूजी कह रहे थे ना कि साग में देसी घी डाल देना। अच्छा, देसी घी के तो मानो तेरे माँ बाप ने डिब्बे भर कर भेजे हैं, तभी तू कढ़ाई में कड़छी भर भर के डाल रही है। ये ले, एक चम्मच खुशबू के लिए ऊपर से डाल देना। रिफाइंड तेल का तड़का लगा, वो भी दो चम्मच बहुत है।
अम्मा इतनी कंजूसी क्यों करती हो? बाबूजी को देसी घी का मन है तो डाल दो। अच्छा मैं सोच रहा था मेरे बाथरूम का गीजर खराब हो गया है, क्यों ना नया गीजर लगा लूं।
अरे कोई सस्ता सा लगवा ले, वैसे भी ठंड इतनी कहाँ पड़ती है, हम लोग तो ताजे पानी से ही नहाते हैं। मेरी जानकारी में एक दुकान है जो सस्ते दामों पर गीजर दे देगा।
ठीक है अम्मा, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा और बिजली वाले को भी बोल दूंगा गीजर लगा जाए।
मोहन मनोरमा को नया गीजर खरीदने के लिए पैसे दे जाता है। अगली सुबह।
ये क्या कर रही है कोमल बहू?
अम्मा जी, गैस पर पतीले में पानी गर्म कर रही हूँ। बहुत दिनों से सिर नहीं धोया, ठंडा पानी होता है तो इसलिए सोचा थोड़ा गर्म पानी करके सिर धो लेती हूँ।
जरा सा सिर धोने के लिए तू पूरा सिलेंडर खत्म कर देगी। मैं भी तो ठंडे पानी से धोती हूँ, मैंने तो आज तक गर्म पानी से सिर नहीं धोया। जाकर चुपचाप ठंडे पानी से धो ले, कोई जरूरत नहीं है इतनी गैस फूकने की। अपनी माँ के घर तो टोटी के पानी से भी नहा लेती होगी, यहाँ इस मैडम को गर्म पानी से सिर धोना है। एक तो कल जाकर मैं गीजर ले आऊं, ये तो सारी गैस फूंक देगी।
कोमल ने ठंडे पानी से सिर धोया तो उसे ठंड लग गई, जिसकी वजह से बुखार हो गया, इसलिए वो डॉक्टर से दवाई लेने चली गई।
कोमल, कहाँ से आ रही हो?
अम्मा जी, थोड़ा बुखार था इसलिए दवाई लेने गई थी।
जरा से बुखार के लिए तू डॉक्टर से दवाई लेने चली गई। एक कप काढ़ा बनाकर पीती तो मिनटों में सही हो जाती। पता नहीं आजकल तुम लोगों ने नाजुक शरीर बना लिए हैं, फालतू के पैसे डॉक्टर को देती फिरती हो।
अम्मा, मैंने तुम्हें बोला था ना गीजर लगवाने के लिए, मुझे तुम खरीद कर लाने नहीं देती और ना ही खुद जा रही हो। अगर गीजर लगा होता तो कम से कम ठंडे पानी से नहाकर कोमल की तबीयत तो ना खराब होती।
ठीक है, मैं आज ही नया गीजर खरीद लाऊंगी और बिजली वाले को बुलाकर लगवा दूंगी। तू तो ऐसे कह रहा है जैसे सारी गलती मेरी है। <laughs> मैं तो बचत करने की सोचती हूँ, तुम लोग उल्टा मतलब ले लेते हो।
मनोरमा गीजर खरीदने के लिए बाजार चली जाती है।
भैया, कोई सस्ता सा गीजर दिखाना, ज्यादा पैसों वाला नहीं, कम बजट का मिल जाए।
मैडम, अगर आपको कम बजट का ही गीजर चाहिए ना तो एक काम करो, आप सेकंड हैंड गीजर ले लो, वो आपके लिए सही रहेगा। हमारे पास कुछ माल आते हैं ऐसे जो डिफेक्टेड होते हैं, आ, वो हम सस्ते दामों पर दे देते हैं। वैसे उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, बस कंपनी रिजेक्ट कर देती है, इसलिए हम उसे सस्ता निकाल देते हैं।
हाँ तो कोई बात नहीं, हमें भी तो सर्दी में ही जरूरत पड़ती है, सेकंड हैंड ही दे दो, मेरे बजट में रहेगा।
ये गीजर तो बहुत बढ़िया रहा, बड़े सस्ते दामों पर मिल गया। अब ये पैसे चुपचाप रख लेती हूँ, किसी को बताऊँगी नहीं कि मैंने ये सेकेंड हैंड गीजर खरीदा है। बिजली वाले को बोलती जाती हूँ, लगा जाएगा।
अम्मा जी, गीजर लगा दिया है।
ये ले बीस रुपए।
अम्मा जी, गीजर की फिटिंग के बस बीस रुपए हैं? मेरे ढाई सौ रुपए बनते हैं अम्मा जी।
ढाई सौ रुपए किस बात के? जरा सा गीजर ही तो लगाया है, बीस रुपए पकड़ और जा।
कितनी कंजूस है ये, हैं? क्या बहस करूँ इससे? मानने वाली तो है नहीं। पता नहीं कहाँ फंस गया मैं भी। आज के बाद बिजली का कोई काम नहीं करने आऊँगा इसके घर में।
बिजली वाला गीजर लगाकर चला जाता है।
अम्मा, ये तो तुम बहुत सस्ता गीजर ले आई हो। ठीक तो है ना? पूछ लिया था दुकानदार से।
हाँ हाँ मैंने पूछ लिया था, बहुत बढ़िया कंपनी का मिल गया। अगले दिन जब कोमल नहाने जाने लगती है, अम्मा जी मैं नहा कर आती हूँ। थोड़ी देर ही गीजर चलाना, कहीं ऐसा ना हो सारी बिजली ये गीजर ही खा जाए। अपने मायके में तो तूने गीजर का नाम तक नहीं सुना होगा और हमारे घर में तेरे लिए नए नए गीजर लगवाए जा रहे हैं। कोमल नहाने चली जाती है। कुछ समय बाद, ये नहा रही है या अंदर बाथरूम में सो गई है? इतनी देर से कोई आवाज़ भी नहीं आ रही।
अरे क्या मन ही मन बातें बुन रही हो?
पिछले आधे घंटे से कोमल बहू गीजर चलाकर नहा रही है, कितनी बिजली फूंक दी होगी।
क्या कोमल अभी तक नहा कर नहीं आई? कोमल, क्या हुआ? अरे ये तो कुछ बोल ही नहीं रही। कोमल कोमल, बाबूजी, कोमल की आवाज़ नहीं आ रही। लगता है कोई गड़बड़ है, मुझे दरवाज़ा तोड़ना होगा।
किसी तरह मोहन बाथरूम के दरवाजे की कुंडी तोड़ देता है और अंदर जाता है। कोमल बाथरूम में बेहोश गिरी हुई होती है।
कोमल, अरे ये बेहोश कैसे हुई?
हे भगवान, इसे क्या हो गया? मोहन कोमल को लेकर हॉस्पिटल जाता है। डॉक्टर कोमल को आईसीयू में भर्ती करते हैं। कुछ देर बाद,
देखिए, टेस्ट रिपोर्ट सारी ठीक है। मुझे लग रहा है कि ये चक्कर आना और बेहोश होना बाथरूम में गीजर की वजह से हो सकता है।
मैंने गीजर जैसे ही चलाया, उसमें से धुआँ निकला और मैं बेहोश होती चली गई। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं था। कोमल को छुट्टी मिल जाती है। मोहन घर आकर अपनी माँ मनोरमा पर बहुत गुस्सा होता है।
अम्मा, तुमने सेकंड हैंड गीजर खरीदा। मैंने तुम्हें नए गीजर के पैसे दिए थे, फिर क्यों? मनोरमा, आज तुम्हारी वजह से बहू को कुछ हो जाता तो? कितनी बार कहा है, कंजूसी हद तक ठीक रहती है, पर तुम कहाँ मानने वाली हो?
मुझसे भूल हो गई। दुकानदार ने बोला गीजर अच्छा है, ले जाओ।
और अम्मा, तुम सस्ते के चक्कर में उठा लाई।
गलती तो हुई है मेरे से, मैं दुकानदार की बातों में आ गई, उसने मुझे खराब गीजर दे दिया। कोमल बहू, आज सचमुच मेरी कंजूसी की वजह से तुम्हारी जान पर बनाई। कोई बात नहीं अम्मा जी, गलती तो दुकानदार की है, उसने आपको खराब गीजर दिया, आप यूँ माफ़ी मत मांगिए। मोहन बेटा, ये ले पैसे और इस घटिया गीजर को उतार कर आज ही बढ़िया कंपनी का एक गीजर मेरी बहू के बाथरूम में फिट करवा दे।
ये हुई ना समझदारी की बात।
अब तुम्हें समझ आया मनोरमा, कंजूसी हर जगह नहीं, किसी किसी जगह सही होती है।
कोमल, तुम आज ही मेरे साथ बाज़ार चलना। मैं तुम्हें नए स्वेटर और कुछ गर्म कपड़े खरीद कर दूँगी। मेरी बहू से बढ़कर मेरे लिए कुछ कीमती नहीं, कुछ कीमती नहीं।